गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम क्लास नाइन्थ की समाज विज्ञान की वर्कशीट नंबर 81 करेंगे। डेट है सात फरवरी। हमारा टॉपिक है आज का नाजीवाद और हिटलर का उदय। पिछली वर्कशीट में भी हमने यही पढ़ा था, आज हम उससे आगे पढ़ेंगे। यह आपके इतिहास का जो चैप्टर नंबर थर्ड है, आपकी बुक का बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। सबसे पहले देखते हैं हमें आज की वर्कशीट में क्या क्या पढ़ना है। इससे पहले वर्कशीट में हमने ये पढ़ा था, आज हम उससे आगे देखेंगे। उससे आगे क्या क्या देखेंगे, नाज़ी विश्व दृष्टिकोण जो था उसका प्रसार कैसे किया गया, यानी प्रचार प्रसार कैसे किया गया, उसे कैसे पॉपुलर बनाया गया, फेमस बनाया गया, ठीक है। वो क्या क्या तरीके थे, किस किस तरह की सोच थी उसे पॉपुलर बनाने में, किन शब्दों का यूज़ किया जाता था, किन शब्दों के प्रयोग से बचा जाता था, ये सब इसमें हम देखेंगे। उसके बाद फिर देखेंगे हम नाज़ीवाद पर आम लोगों की प्रतिक्रिया। नाज़ीवाद पर आम लोगों की प्रतिक्रिया, इसका मतलब है आम लोगों की प्रतिक्रिया, आम लोगों के विचार क्या थे, नाज़ीवाद पर आम लोगों के विचार क्या थे, क्या सोचते थे नाज़ीवाद पर आम लोग, ठीक है। नाज़ीवाद अच्छा है बुरा है, उसका विरोध करेंगे, उसे सपोर्ट करेंगे, क्या करेंगे, ये सब हम जानेंगे। उसके बाद जानेंगे महाध्वंस। महाध्वंस एक घटना हुई थी उस समय, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। हम इसके बारे में भी जानेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन हमेशा बनता रहता है। तो शुरू करते हैं आज की वर्कशीट को। नाज़ी विश्व दृष्टिकोण का प्रचार कैसे किया गया। नाज़ी मीडिया, नाज़ी शासन ने मीडिया का बड़ी होशियारी से इस्तेमाल किया। आपको एक पॉइंट तो ये ध्यान रखना है। उसके प्रसार के लिए क्या काम किए, मीडिया का बड़ी होशियारी से इस्तेमाल किया गया। उन्होंने अपने तौर तरीकों से बयान करने के लिए नए शब्द ईजाद किए, ठीक है। जब अपना वो बयान देते थे या कुछ भी बोलते थे तो नए नए शब्द उन्होंने उसके लिए ईजाद की। ईजाद करना मतलब है नए नए शब्दों का प्रयोग करना शुरू कर दिया, बनाए नए नए शब्द। नाज़ियों ने अपने अधिकृत दस्तावेजों में, जो नाज़ी शासन के जो अधिकृत दस्तावेज थे, जो सरकारी दस्तावेज थे, उनमें हत्या या मौत जैसे शब्दों का कभी भी इस्तेमाल नहीं किया गया। सामूहिक हत्याओं को विशेष व्यवहार, ठीक है, जब सामूहिक हत्या होती थी उसे क्या बोलते थे, विशेष व्यवहार। अंतिम समाधान, अंतिम समाधान बोलते थे जब यहूदियों की सामूहिक हत्या होती थी तो बोले अंतिम समाधान कर दिया गया, ठीक है। जब भले से वो सामूहिक हत्याएं की गई हों, यानी एक समूह में बहुत सारे लोगों की हत्याएं की गई हों, उसे बोलते थे अंतिम समाधान हो गया। जब किनकी ये जो लोग होते थे जिनकी हत्याएं की जाती थी, अगर यहूदी धर्म से संबंधित होते थे। यूथनेजिया, अगर विकलांगों की सामूहिक हत्याएं की जाती थी तो उसे बोलते थे यूथनेजिया। चैन और संक्रमण मुक्ति आदि शब्दों का प्रयोग किया गया, किस चीज़ के लिए, हत्याओं या मौत के लिए, इन सब शब्दों का प्रयोग किया गया। इवैक्यूएशन, इवैक्यूएशन बोलते हैं खाली कराना का आशय था लोगों को गैस चैम्बर में ले जाना, ठीक है। अगर उनकी मीडिया में या उनके जो आधिकारिक दस्तावेज थे किसके, नाज़ियों के, नाज़ी शासन के, उसमें अगर इवैक्यूएशन शब्द लिखा हुआ है उसका मतलब है लोग वहाँ से लोगों को गैस चैम्बर में ले ले जाएगा। गैस चैम्बर होते थे, ठीक है, उनमें ले जाते थे और वहाँ जाकर उन्हें मार दिया जाता था। इस तरह के शब्दों का वो प्रयोग करते थे। गैस चैम्बरों में संक्रमण मुक्त, गैस चैम्बरों को संक्रमण मुक्ति क्षेत्र कहा जाता था, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए क्या नाज़ी विश्व दृष्टिकोण के अनुसार या नाज़ीवाद के, नाज़ियों के अधिकृत दस्तावेजों के अनुसार संक्रमण मुक्ति क्षेत्र किसे कहा जाता था? तो किसे कहा जाता था? गैस चैम्बरों को कहा जाता था। क्वेश्चन इस, इसी तरीके से बनते हैं एग्जाम में भी। गैस चैम्बर स्नान घर जैसे दिखाई देते थे, उनमें नकली फव्वारे भी लगे होते थे, ठीक है। यानी क्या करते थे, वैसे तो गैस चैम्बर थे लेकिन उन्हें स्नान घर की तरह बनाया गया था जहाँ पर नकली फव्वारे भी लगे हुए थे। नाज़ी विचारों को फैलाने के लिए तस्वीरों, फिल्मों, रेडियो, पोस्टरों, आकर्षक नारों और इश्तहारी पर्ची का खूब सहारा लिया जाता था। पोस्टरों में जर्मनों के दुश्मनों की खास छवियां दिखाई जाती थी, उनका मजाक उड़ाया जाता था, उन्हें अपमानित किया जाता था, उन्हें शैतान के रूप में पेश किया जाता था। समाजवादियों और उदारवादियों को कमज़ोर और पथभ्रष्ट तत्वों के रूप में प्रस्तुत किया जाता था। उन्हें विदेशी एजेंट कहकर बदनाम किया जाता था। नाज़ीवाद ने लोगों को दिलो दिमाग पर गहरा प्रभाव डाला, उनकी भावनाओं को भड़काकर उनके गुस्से और नफरत को अवांछित पर केंद्रित कर दिया, ठीक है। तो ये सारे इतने सारे काम थे, ठीक है, जो आपने देखा होगा। आ, मौत और हत्या के लिए तो किस तरह के शब्दों का यूज़ किया जाता था, इन सब का यूज़ किया जाता था। उसके बाद अगर गैस चैम्बरों में लोगों को ले जाया जा रहा है तो उसके लिए इन शब्दों का यूज़ किया जाता था। और नाज़ी विचारों को फैलाने के लिए तस्वीरों, फिल्मों, रेडियो, पोस्टरों, नारों आदि का सहारा लिया जाता था, ठीक है। जो दुश्मन थे उनकी खास छवियां बनाई जाती थी, उनका मजाक उड़ाया जाता था, उन्हें अपमानित किया जाता था। तो इन सब चीज़ों से क्या होता है, इन सभी चीज़ों से लोगों में एक तरीके से इसको प्रस्तुत किया गया लोगों के सामने नाज़ी विचारधारा को। उसके बाद देखेंगे हम नाज़ीवाद पर आम लोगों की प्रतिक्रिया, आम लोगों ने क्या प्रतिक्रिया दी। बहुत सारे लोग नाज़ी शब्द शब्द आडंबर और धुआंधार प्रचार का शिकार हो गए, ठीक है। यानी जो जिस तरह का प्रयोग नाज़ीवाद में किया जाता था, लोग उसके झांसे में आ गए, ठीक है। उन्हें लगता था ये सही कह रहे हैं। वे दुनिया को नाज़ी नज़रों से देखने लगे और अपनी भावनाओं को नाज़ी शब्दावली में ही व्यक्त करने लगे। उन्हें पक्का विश्वास था कि नाज़ीवाद ही देश को तरक्की के रास्ते पर ले जाएगा, यही व्यवस्था सबका कल्याण करेगी। लेकिन बहुत सारे लोगों ने नाज़ीवाद का जमकर विरोध किया, ठीक है। यानी ज़्यादातर जो लोग थे वो क्या था, नाज़ीवाद के झांसे में फंस गए थे। उन्हें लगता था यही हमारा, मतलब यही हमें सबसे आगे लेकर जाएगी, यही विचारधारा, हम ऐसे करेंगे हम तभी एक मजबूत देश के बारे में उभरेंगे। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो इसका विरोध भी करते थे। हालांकि अधिकांश लोग कोई विरोध कदम, विरोधी कदम उठाने, अपना मतभेद व्यक्त करने, नाज़ीवाद का विरोध करने से डरते थे, ठीक है। विरोध तो करते थे लेकिन कर नहीं पाते थे क्योंकि उन्हें बहुत कड़ी सज़ा दी जाती थी, मृत्युदंड तक दे दिया जाता था अगर इसका विरोध करते थे तो। वे अपने दिल की बात कहने के बजाय आंखें फेर कर चल देना बेहतर समझते थे। ऐसा क्यों था? क्योंकि यहाँ पर अगर जो भी विरोध करता था उसके खिलाफ भी कड़ा एक्शन लिया जाता था। उसके बाद क्या होता है, एक घटना होती है महाध्वंस की। ये क्या था हम इसे देखेंगे। इन्हीं सामूहिक कत्ल कत्लेआमों को महाध्वंस यानी होलोकास्ट कहा जाता है। हमने देखा था ना पहले जो सामूहिक हत्याएँ होती थीं, ठीक है, यहाँ पर हमने देखा था, कहाँ पर था ये वाला, ठीक है, जो सामूहिक हत्याएँ होती थीं जिन्हें क्या कहा जाता था, यहूदियों की अगर हत्या हो रही तो उसे अंतिम समाधान कह दिया गया, विकलांगों को भी मार देते थे, उन्हें यूथनेजिया कहा जाता था, ठीक है। तो ये ये जो सामूहिक हत्याएँ होती थी नहीं क्या कहा क्या कहा जाता था, महाध्वंस कहा जाता था, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं होलोकास्ट। जो कुछ हुआ उसकी गवाही घेटों और कैंपों में नारकीय जीवन भोगने वालों के लिखे दस्तावेजों आदि से स्पष्ट देखी जा सकती है। यानी इस इस सब के बारे में हमें किससे पता चलता है, यानी उस समय जो कैंपों में जो लोग थे जो नरकीय जीवन भोग रहे थे, उन्होंने कुछ दस्तावेज लिखे थे जो इन सज़ा को भोग रहे थे। तो उन्होंने कुछ दस्तावेज लिखे, जो दस्तावेज मिलते हैं उनके द्वारा हमें पता चलता है कि किस किस तरह की, किस किस तरीके से प्रताड़ित किया जाता था लोगों को। उनमें से बहुतों ने डायरियाँ डायरियाँ लिखी, नोटबुक लिखी, दस्तावेजों के संग्रह बनाए। दुनिया के बहुत सारे हिस्सों में स्मृति लेखों, डायरी, साहित्य, वृत्तचित्रों, गीतों, स्मारकों और संग्रहालयों में इस महाध्वंस का इतिहास और स्मृति आज भी जिंदा है। ये सारी चीज़ें उन लोगों के लिए श्रद्धांजलि हैं जिन्होंने उन कठिन दिनों में भी प्रतिरोध का साहस दिखाया। उन लोगों के लिए भी ये सारी बातें शर्मनाक यादगार हैं जिन्होंने ये जुल्म ढाए और उनके लिए चेतावनी है जो खामोशी सब कुछ देखते रहे, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसमें बताया गया है कि जिन्होंने, जिन पर जुल्म ढाए गए, ठीक है, उन्हें वो, वो तो खैर जुल्म ढाए गए, लेकिन जो लोग ऐसे थे जो खामोशी से सब कुछ देख देखते रहे वो भी कम जिम्मेदार नहीं है इन सब के लिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें थीं। उसके बाद क्या है, चार क्वेश्चन दिए गए, इनका आंसर हम एक बार देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, हिटलर ने नाज़ी विश्व दृष्टिकोण को जर्मनी में किस प्रकार आकर्षक बनाया? इसका आंसर हो जाएगा, हिटलर ने नाज़ी विश्व दृष्टिकोण को आकर्षक बनाने के लिए मीडिया का बड़ी होशियारी से इस्तेमाल किया, नाज़ी विचारों के तौर तरीकों को बयान करने के लिए नए नए शब्दों का प्रयोग किया, नाज़ी विचारों को फैलाने के लिए फिल्मों, रेडियो, पोस्टरों, आकर्षक नारों का सहारा लिया। इसके साथ साथ आप कुछ और भी लिख सकते हो, जैसे हमने शुरू में ही देखा था वर्कशीट में, उसमें बताया गया था जो विरोधी होते थे, ठीक है, उनको अपमानित किया जाता था, जो दुश्मन होते थे, ठीक है, और उनके बारे में तरह तरह की बातें बताई जाती थी। ये सब चीज़ें भी आप इसमें लिख सकते हो। उसके बाद हमारा सेकंड क्वेश्चन, महाध्वंस का अर्थ नाजियों के लिए और यहूदियों के लिए किस प्रकार भिन्न था? इसका आंसर हो जाएगा, सामूहिक कत्लेआम को महाध्वंस कहा गया है, लेकिन नाजियों के लिए और यहूदियों के लिए इसका अर्थ भिन्न था। नाजियों के लिए इसका अर्थ था नाज़ी विचारधारा की जीत, जबकि यहूदियों के लिए यह सामूहिक कत्लेआम था, ठीक है। सामूहिक कत्लेआम होता था किनका, जब यहूदियों का उसे बोला, बोला जाता था महाध्वंस। और जो नाज़ी विचारा थी इसे अपने जीत मानती थी, इसे अपनी विजय मानती थी।
उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है हमारा, नाज़ीवाद के प्रचार को आम लोगों ने किस प्रकार लिया? तो इसका आंसर हो जाएगा, नाज़ीवाद के प्रचार ने लोगों के दिलो दिमाग पर गहरा प्रभाव डाला। वे नाज़ी शब्द आडंबर और धुआंधार प्रचार का शिकार हो गए और नाज़ी विचारधाराओं के अनुसार देखने और सोचने लगे। इसलिए बहुत सारे लोगों को पक्का विश्वास हो गया कि नाज़ीवादी देश को तरक्की के रास्ते पर ले जाएगा। दूसरी ओर ऐसे भी बहुत सारे लोग थे जिन्होंने नाज़ीवाद का जमकर विरोध किया, हालाँकि अधिकांश लोग खुलकर विरोध करने से डरते रहे। तो ये था लोगों की जो आम राय थी वो क्या थी नाज़ीवाद पर, वो हमें लिखना था। उसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन है, कल्पना कीजिए आप जर्मनी के किसी स्कूल के विद्यार्थी हैं। स्कूल में आपके बहुत सारे दो यहूदी दोस्त हैं। आपका मानना है कि यहूदी खराब नहीं होते, ऐसे में आप अपने पिता से क्या कहेंगे, इसके बारे में एक अनुच्छेद लिखिए। ठीक है, यानी आप एक कल्पना करो क्या जो उस समय नाज़ीवाद चल रहा था ना, ठीक है, अब उसी दृष्टिकोण से अब सोचो, उसी नज़रिए से सोचो, क्या मतलब वही सब चल रहा है। हम जर्मनी के एक स्कूल के विद्यार्थी हैं और उसमें हमारे बहुत सारे यहूदी दोस्त भी हैं, क्योंकि यहूदियों पर ही सबसे ज़्यादा अत्याचार होते थे उस समय जर्मनी में। तो अगर आप ऐसा मानते थे क्या यहूदी ख़राब नहीं होते, फिर आप अपने पिता को किस तरीके से समझाएंगे, ठीक है, ये हमें लिखना है। इसका आंसर हो जाएगा, मैं अपने पापा से बात करूंगा और उनसे कहूंगा कि आजकल जब भी मैं रेडियो सुनता हूं या समाचार पढ़ समाचार पत्र पढ़ता हूं, सब जगह यही सुनने और पढ़ने को मिलता है कि यहूदी बहुत ख़राब होते हैं, जबकि हमारे स्कूल में बहुत सारे यहूदी बच्चे पढ़ते हैं। मेरे बहुत सारे दोस्त भी यहूदी हैं, लेकिन वे सभी बहुत अच्छे हैं। मुझे उनमें कभी भी ऐसा नहीं लगा कि वे ख़राब हैं या किसी एक का बुरा चाहते हैं। और वैसे भी आपने हमेशा हमें यही बताया है कि किसी भी धर्म या वर्ग में ना तो सभी लोग अच्छे होते हैं और ना ही सभी लोग बुरे होते हैं। अच्छे या बुरे हम होना हमारे कर्मों पर निर्भर करता है, धर्म या वर्ग पर नहीं। फिर भी सभी लोग यहूदियों को बुरा क्यों मान बुरा क्यों बता रहे हैं? मेरे सभी यहूदी दोस्त बहुत अच्छे हैं। इस तरह की बातें सुनकर वो परेशान हो जाते हैं और मुझे भी अच्छा नहीं लगता। क्या हम उनकी कोई सहायता नहीं कर सकते? ठीक है, इस तरीके से हम अपने जो है पापा से ये सब बातें हम कहेंगे। अगर आपको लगता है आप कुछ और कहना चाहते हो तो आप वो भी लिख सकते हो। तो ये आज की हमारी वर्कशीट थी जो इसी क्वेश्चन के साथ पूरी होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। Thank you, thanks a lot.